इसलिए जितने भी मीडिया के जो लोग हैं उनसे बिगाड़ने की तो आवश्यकता है नहीं कि भाई आपने हमारा काम नहीं किया, क्योंकि हमें पता है कि हम उसको पैसा दे नहीं सकते, उसे पता है तो जितना वो आ जाए, जितना वो कर दे, कुछ अच्छे मीडिया वाले भी हो सकते हैं।
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
आज का जो टॉपिक है वो है पत्रकार, मीडिया, यूट्यूब समण संघ के लिए कितना उपयोगी, कितना फायदेमंद, कितना नुकसानदायक। जो लोग यहाँ सामाजिक आंदोलनों में रहते हैं या जिनका वास्ता पत्रकारों से और मीडिया से पड़ता रहता है, वो मीडिया के चरित्र को अच्छी तरह जानते होंगे कि मीडिया या जो न्यूज एजेंसियां हैं या जो पत्रकार हैं, उन सभी पे जो बाहर की, यूरोप की और अमेरिका की जो पॉलिसीज हैं कॉरपोरेट वाली यानी व्यापार वाली, वो बहुत बुरी तरह से हावी है। पुराने जमाने में ऐसा नहीं होता था। जब पुराने जमाने का जो मीडिया, जिस मीडिया को बुद्ध ने डेवलप किया, जिस मीडिया को भिक्षुओं ने आगे बढ़ाया, जिस मीडिया को, जिस पत्रकारिता को, जिस खबर को फैलाने का जो तरीका बुद्ध ने और जो समण संघियों ने फैलाया, उसको लगभग खत्म कर दिया गया जड़ से। और इसमें खत्म करने में जो आज हम ये कहते हैं कि कोई हमारा मीडिया जो बहुत ना के बराबर है, जिसका परसेंटेज 0.001% भी नहीं है पूरे मीडिया का, वो मीडिया जो कुछ सौ के करीब यूट्यूबर हैं या कुछ छोटे मोटे हजार, दो हजार, दस हजार जो पाक्षिक या जो साप्ताहिक कोई डेली वाला अखबार तो एक आध कभी निकला था, उसका जिक्र मैं बताऊंगा आपको, वो सब लगभग खत्म है। बाबा साहब ने जो मीडिया चलाया वो भी सब तहस नहस हो गया, खत्म हो गया। उसके कुछ कारण हैं और उन कारणों से हमें सबक लेके और आगे बढ़ना है और अपना मीडिया जो हमारी पॉलिसीज है वो कितनी इफेक्टिव है और क्यों इफेक्टिव है, ये हमें अच्छी तरह से जान लेना है। मीडिया का जो इतिहास रहा है वो बुद्ध से आरंभ होता है, क्योंकि बुद्ध ने सबसे पहले जो जानकारी है उसके जो माध्यम बनाया वो माउथ टू माउथ स्पीकिंग बनाई, यानी मुंह से बोलकर और फिर कानों में सुनाकर, फिर अगला मुंह, फिर अगला मुंह, कान मुंह, कान मुंह, कान मुंह, इस तरह से उन्होंने घर घर तक जानकारी पहुंचाई।
क्योंकि जो भिक्खु थे, उनमें बहुत सारे जो भिक्खु थे वो गड़क का काम करते थे और भाड़क का काम करते थे। गड़क जो उनको याद रखते थे और भाड़क जो भाड़ा लेके यानी किराया लेके उनको बताया करते थे भिक्खुओं के अलावा। ये काम उस समय होता था। आज तो जैसे किताबें हैं, हार्ड डिस्क है, मेमोरी के कार्ड हैं, मेमोरी के पेन हैं। पहले आदमी को अपनी ही मेमोरी इस्तेमाल करनी पड़ती थी। कोई बात उसने सुनी, उसको ऐसा का ऐसा याद रहेगा। अगर आप उसको पैसा दोगे तो वो आपको सुना देगा कि बुद्ध ने क्या कहा, जैन ने क्या कहा, बुद्ध के भिक्खु ने क्या कहा, कब की बात है, कैसे बात है। उसको गड़क और भाड़क बोला करते थे। भाड़क यानी कि जो भाड़ा ले किराए पे चलते थे, और गड़क जो थे जो गणना करते थे और जो इसको याद रखते थे। ये दो तरह के लोग हुआ करते थे। और भिक्खुओं में जो सबसे अच्छे गणक माने जाते हैं वो माने जाते हैं आनंद, जो बुद्ध के सिद्धार्थ गौतम के भाई थे। उनको सारी बातें याद रहती थी, कब कैसे कहाँ किस संदर्भ में क्या बात बुद्ध ने कही क्या नहीं कही। वही बातें बुद्ध की बातों को जो प्रचार प्रसार होता था मीडिया के रूप में पूरे देश के अंदर फैलाया गया और बताया गया। ये मीडिया का सबसे बढ़िया दौर था क्योंकि इसमें कोई पैसे का लेन देन नहीं था और खबरें जो पहुंचाई जाती थी वो लोगों के वेलफेयर के लिए, लोगों के कल्याण के लिए, मनुष्य के सभी कल्याण के लिए ये खबरें सारी सारी फैल, फैलाई जाती थी। इसलिए उससे बेहतर मीडिया अभी तक पूरी दुनिया में साफ शुद्ध वाला प्योर और जो सभी का भला करता हो, क्योंकि बुद्ध की जो कल्याणकारी योजनाएं थी, जो कल्याणकारी बातें थी, वो वमन हो या समण हो, वो सभी को पहुंचाई गई। बुद्ध ने कभी भेदभाव नहीं किया, भिक्षुओं ने भी कभी भेदभाव नहीं किया। इसलिए उस मीडिया का प्रसार समानता से, समता से, एकरूपता से और फ्री होता था और वो सारा का सारा काम बहुत बड़े चलता था। सारी बातें बिल्कुल सही रूप में आती थी। बाद में भी जो संगीतियां लगी हैं उनमें बुद्ध की बातों को भिक्षुओं ने बैठ बैठकर यह तय किया कि कहीं कोई इसमें मिक्सिंग तो नहीं हो गई है, कहीं कोई इसमें बदल तो नहीं गया है, कहीं कोई अतिशयोक्ति तो नहीं जोड़ दी है, कहीं कोई इसमें चमत्कार तो नहीं जोड़ दिया है। ये बातें सब उसमें फिल्टर होती रहती थी। कोई शब्द अनजाने में गलत जुड़ जाता था, उसको ठीक किया जाता था। यानी कि वो एडिट जो एडिट करते थे, जो पूरी पूरी जानकारी का संपादन करते थे, एडिट करते थे, वो एडिटर सबसे अच्छे एडिटर थे उस समय के एडिटर। तो उस समय की जानकारी, उस समय के जानकारी देने वाले, उस समय के एडिटर, उस समय के जो जानकारी के कैरियर थे, वो सब सबसे बेहतरीन थे जो बुद्ध के समय पैदा हुए और जो बुद्ध ने सब कुछ सिखाया और बताया कि क्या नियम है, कैसे नियम है पत्रकारिता के। उसके बाद पत्रकारिता लगभग <clears throat> खत्म सी हो गई है। कुछ उदाहरण मैं आपको बताता हूं। लगभग अब से करीब 25 साल पहले की घटना है कि कुछ लड़कों के साथ में एक धरना प्रदर्शन हो रहा था। उस धरना प्रदर्शन में दिल्ली के सभी जितने भी अखबार चलते हैं, क्योंकि उस समय टीवी के अंदर सिर्फ न्यूज चलती थी गवर्नमेंट of India की, या आज तक स्टार्ट हुआ था। आ, आज तक का जो वहां बंदा था उसको एसपी बोला करते थे, सुरेंद्र उसका प्रताप नाम था। तो उन लड़कों, लगभग सौ सवा सौ लड़कों की समस्या के साथ में आंदोलन हो रहा था और मैं उसमें काफी अग्रणी भूमिका में था। तो सारे जितने भी ये पत्रकार हैं, जितने भी बड़े-बड़े मीडिया के हाउस हैं, जितने भी अखबार चलते हैं, इन सबके दफ्तरों में जाना हुआ, इन सबके दफ्तरों से बात हुई। वो जो न्यूज छापते हैं, आप उनको सारे डॉक्यूमेंट दोगे, सारी बात बताओगे, उनके सेक्शन बटे हुए होते हैं। तो कुछ लोगों ने वो न्यूज छापी, बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट की, बहुत सारे लोग थे, गए थे, लड़के थे। जिसने न्यूज छापी उनमें से एक बंदे के पास हम गए उसका शुक्रिया अदा करने के लिए, तो उसने कहा कि मिठाई का डब्बा ले के नहीं आए। तो हमें थोड़ा झटका लगा, क्योंकि हम तो लड़के थे, हमें रिवायत नहीं पता थी कि खबर जो छपती है उसका शुक्रिया भी अदा करना पड़ता है। कुछ जगह हमारी खबर छपी ही नहीं। जो आज तक का चैनल था, जो आज तक का उस समय जब स्टार्ट हो रहा था, आज तक आधा घंटे के लिए आता था, उसमें जो एसपी था, उस एसपी से हमारी बात हुई, उसने कहा कुछ ऐसा करो जिससे खबर बने। हमारी समझ में नहीं आया। हमने कहा भाई ये जो प्रताड़ना है और ये जो कानून के अगेंस्ट में बात हो रही है, क्या ये खबर नहीं है? कह रहे नहीं, कुछ ऐसा करो कि क्या बोलते हैं, कुछ खबर लगे। तो मैं उसका जो आशय था वो समझ गया। तो मैंने कहा भाई आप ये चाहते हो कि हम सेल्फ क्या बोलते हैं इमोवेशन करें, कि हम सेल्फ क्या बोलते हैं अपने आप को जलाएं, हम कोई मिट्टी का तेल छिड़क के जलाए करें? नहीं, मैं ऐसा नहीं कहता, पर कुछ ऐसा करो। यानी कि वो कह भी नहीं रहा था और वो कह भी रहा था। उनको खबर चाहिए जो सनसनीखेज खबर हो, जिन्हें लोग देखें। साधारण खबर से चैनल नहीं चलते। ये बात हमें वहां समझ में आई। फिर हमें ये समझ में आया कि ये जो अखबार जितने चलते हैं, इनको गवर्नमेंट of India से बहुत सस्ते रेट पे पेपर मिलता है और गवर्नमेंट of India से इनको बहुत बड़े-बड़े करोड़ों रुपए के एडवर्टाइजमेंट मिलते हैं और भी कंपनियों से एडवर्टाइजमेंट मिलते हैं। पैसा मोस्टली उनका वहां से आता है और सरकारी जो कागज है वो सस्ते में मिलता है, इसलिए ये अखबार छपते हैं और ये इसलिए इतना बड़ा जो कारोबार ही चलता है। अगर ये अखबार में खबर सरकार के अगेंस्ट में डालेंगे तो इनका जो कोटा है वो रुक जाएगा, इनको ऐड मिलने बंद हो जाएंगे। वही सेम टीवी जितने चैनल आए, प्राइवेट आए बाद में, गवर्नमेंट वाले बंद हो गए, उसके अंदर भी जो एडवर्टाइजमेंट आते हैं, अगर वो एडवर्टाइजमेंट बंद हो गए या जो गवर्नमेंट पैसा देती है एडवर्टाइजमेंट आते हैं वो बंद हो गए, तो वो नहीं चल पाएंगे। तो ये सारा का सारा जो हमारा गोल्डन रूल है, चंदा कभी नहीं, वहां लगातार चंदा जा रहा है और चंदा जाता है गवर्नमेंट की तरफ से, चंदा जाता है कंपनियों की तरफ से, इसलिए वो रन करते हैं, इसलिए वो चलते हैं। उनका खर्चा बहुत ज्यादा है और इसलिए उनको उन सबकी बात माननी पड़ेगी जहां से वो चंदा आता है।
इसलिए मीडिया से हमारे जितने भी लोग हैं, जिनमें साहब काशीराम को आप जानते होंगे, उन्होंने तो एक बार मीडिया पे हाथ भी उठाया था और बाबा साहब अंबेडकर को अपना अखबार निकालना पड़ा, क्योंकि वो चंदा ले लेके, पैसा ले लेके, दो दो रुपए, एक एक रुपए इकट्ठा करके और सारा अपना पैसा लगा के उन्होंने प्रेस में जो वो कॉपियां निकालते थे और उसको वो महंगी बेचते थे ताकि कुछ पैसा वापस भी आए। ये सारा स्ट्रगल आप जानते हो। उसी स्ट्रगल को देख के बहुत सारे पाक्षिक जो परिवार हैं, जो अखबार हैं, वो स्टार्ट हुए और उन्हीं को धंधे को देख के कुछ पत्रकारिता, कुछ पत्रिका भी निकली। मैं एक ऐसे पत्रकार वाले को जानता हूं जिसने बहुजनों की S C, S T, O B C के लिए अपनी पत्रिका निकाली, बड़ी मेहनत करता था, दिन रात लगा रहता था, पर वो भी टूट गया क्योंकि उसको जो एडवर्टाइजमेंट था वो नहीं मिलता था और एडवर्टाइजमेंट के लिए उसे दूसरे लोगों के आगे हाथ जोड़ने पड़ते थे, तो फिर उसे अपनी पत्रकारिता में उनकी खबर भी छापनी पड़ती थी। और वो लोग चाहते हैं कि हमारी पत्रिका में उनकी खबर लगे ताकि मिशन मूवमेंट खत्म हो जाए। अगर आप दूध में नींबू डाल दोगे तो फिर दूध कहाँ रहा, फिर तो वो पनीर बन गया, फट गया, वो तो बेकार हो गया। तो ऐसे ही करके हमारी जो पत्रकारिता है वो चली जाती है। एक दो टीवी चैनल भी खुले जो महाराष्ट्र में एक आया कि भाई बाद में वो कुछ लोगों ने पैसा लगा के अपनी खबरें उसमें लगा दी और वो बेकार हो गया। सेम वही पैटर्न हुआ। एक भारत टाइम्स करके डेली का न्यूज़पेपर निकला दिल्ली में अब से 20 साल पहले, मैंने उसका कुछ दिन संपादन किया पर वो चला नहीं, क्योंकि डेली न्यूज़पेपर में जब तक गवर्नमेंट से ऐड ना मिले और बड़ी-बड़ी कंपनियों से करोड़ों रुपए ना मिले, आप उसको रन नहीं कर सकते हो। उसका उस, उस जमाने में भी दस हजार रुपए पर डे का खर्च आता था, उसका छापना, उसका निकलना, और डिस्ट्रीब्यूशन की सबसे बड़ी समस्या आती थी क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन का नेटवर्क होता है और डिस्ट्रीब्यूशन करने वालों को पैसा चाहिए, कितने का अखबार नहीं है उससे ज्यादा का डिस्ट्रीब्यूशन वाले को पैसा चाहिए। एक आदमी अगर पूरे दिन में 200 कॉपी बांटता है, 5 रुपए का अखबार है, 200 कॉपी वो बांट रहा है, तो जितना उसको अखबार से इकट्ठा होता है उससे उतनी तो उसकी सैलरी बन जाती है। इसलिए अखबार फेल हो गया, चला नहीं। जिन जिन संस्थाओं ने अपनी अपनी पत्रकारिता निकाले या अपने अखबार निकाले वो डिस्ट्रीब्यूशन नहीं कर पाए, उनकी संख्या बड़ी कम रह गई और वो वंस एक साल में एक बार में ही वो आजीवन सदस्यता का पैसा ले लेते हैं, फिर वो उनकी कॉपी कभी जाती है कभी नहीं, नहीं जाती है, और फिर उनकी डिस्ट्रीब्यूशन जो व्यवस्था है वो खराब है। वो डाक वाले भी कभी-कभी या अधिकतर देते ही नहीं, जो डाक वाले लोग हैं तो वो पहुंचते नहीं है, बाई हैंड पहुंच जाए तो पहुंच जाए। साहब काशीराम ने जो अखबार छापा वो बाई हैंड तो सर्व हो जाता था, पर डाक में जाने के बाद वो पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा इसकी कोई गारंटी नहीं। ऐसी पत्रिकाएं, ऐसे पत्र बहुत ज्यादा संख्या में चल रहे हैं, अभी भी चल रहे हैं, पर वो यूजलेस हैं, उनका कोई फायदा नहीं हो रहा है। वो आते हैं और रद्दी में होकर चले जाते हैं, आते में रद्दी में होकर चले जाते हैं। जब ये डिजिटल मीडिया यहाँ आया तो डिजिटल मीडिया में जब ये शुरू हुआ, खासतौर से यूट्यूब पे फ्री और व्हाट्सएप पे और ये facebook पे शुरू हुआ, तो शुरू शुरू में यूट्यूब ने बहुत पैसा दिया लोगों को। उसके बाद में उसने पैसा देना बंद कर दिया। कुछ लोगों ने बहुत अच्छा पैसा कमाया, फिर ये पैसा कमाने का जरिया बन गया और हमारे कुछ लड़कों ने उसमें व्यापार में हिस्सा लेना शुरू किया और वो खबरें लगाने लगे। उसको वो कहने लगे कि ये दलित मीडिया है, उसको वो दलित मीडिया के नाम से प्रचार करने लगे। फिर उनमें भी मारामारी हुई क्योंकि वो सारे के सारे हैंड टू माउथ है, उनके पास पैसे नहीं होते। पाँच सौ रुपये, सात सौ रुपये, हजार रुपये, दो हजार रुपये, पाँच हजार रुपये, जैसा जिसका पड़ता पड़ जाए वैसे खर्चे पे वो आ जाते हैं, आपकी खबर लगा देते हैं। पर वो खबरें चले या ना चले ये आपके हाथ में नहीं है। एक दो चार लोग और भी हैं जो बड़ी मारक खबर देते हैं, पर वो जो मारक खबर देते हैं वो अपने चैनल पे वीडियो को बेचने के लिए देते हैं। उनका मूवमेंट से, मिशन से, डॉक्टर अंबेडकर से, बुद्ध से कोई लेना देना नहीं है। इस बात को मैं प्रूव इसलिए कर सकता हूं, जो हमने पंद्रह तारीख का कार्यक्रम लगाया <clears throat> उससे पहले हमने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जो हमने गढ़वाल भवन में की थी। उसमें हमने कुछ पत्रकारों को बुलाया जो डिजिटल मीडिया के यूट्यूबर थे, उनको हमने लिफाफा दिया, पैसा दिया, पर वो खबरें चली नहीं, कोई फायदा नहीं उसका। तब हमें समझ में आ गया कि पैसा देने से खबरें नहीं चला करती। जो हमने पंद्रह तारीख का ये कार्यक्रम लगाया या जो कार्यक्रम संगति हमारी लगती है, हम उसमें मीडिया को इंफॉर्मेशन व्हाट्सएप के थ्रू देते हैं, पर मीडिया वाले नहीं आते, क्योंकि मीडिया वालों के लिए इस इतने बड़े कार्यक्रम में, समण संघ के कार्यक्रम में कुछ इंटरेस्ट नहीं है। इंटरेस्ट इसलिए नहीं है क्योंकि उनको कुछ यहाँ से मिलता नहीं है। इसको मना कर दिया कि भाई हम ना ले सकते हैं ना हम दे सकते हैं। इसलिए पंद्रह तारीख वाले जो कार्यक्रम था उसके अंदर जब ये कहा गया कि मीडिया वाले भी आएंगे तो अपना खर्चा खुद देंगे, तो बहल सर ने ये कहा कि नहीं, उनका खर्चा हम जो एनआरआई हैं वो उठा लेंगे। पैंतीस लोगों का खर्चा उठाया, पर पैंतीस लोगों की न्यूज लगी नहीं उसके अंदर। बाद में एक जो पत्रकार अपने आप को बड़ा बड़ा कहते हैं वो आए वहां भीड़ देखकर, और उन्होंने वहां कोई समण संघ इकट्ठा होने की बात है या एक, एक साथ सबको आने की बात है, इस पर बात नहीं की। उन्होंने उस समय कहा जी कि ये जो ताजमहल है इसको तेजो महल बोल रहे हैं, आपका क्या कहना है इसके बारे में, ये सब जितने भी ये मोन्यूमेंट्स हैं उन सबको वो कह रहे हैं कि ये हमारे हैं, हमारे हैं, आप क्या कहना चाहते हो। तो हमारे लोगों को पता नहीं होता कि पत्रकार उनसे क्या पूछ रहा है और क्या जवाब देना चाहिए, वो उसी का जवाब देने लगते हैं जो उनसे पूछता है। जब वो मेरे पास पत्रकार आया तो मैंने उसको डांटा, मैंने उसको कहा ये इतने सारे लोग समण इकट्ठे हुए हैं, तू समण की बात कर, संघ की बात कर, इकट्ठे होने की बात कर, इनकी मिशन मूवमेंट की बात कर, तू क्या तेजो महल और क्या उसकी बात करता है, ये, ये दूसरों की भाषा क्यों बोल रहा है, ये हमारे एजेंडे नहीं है। वो नाराज हो गया। नाराज होने के बाद में वो दो चार पत्रकारों को गाली बक के और ले गया। वैसे बहुत बड़ा पत्रकार है, बड़े अच्छे पैसे उसने कमाए हैं, पर वो मिशन मूवमेंट का नहीं है।
वो चिल्लाते हैं, बहुत ज्यादा आक्रोश दिखाते हैं, लोगों पे गुस्सा दिखाते हैं, खबरें ऐसी ऐसी दिखाते हैं जिससे लोग उनको लगे कि ये बहुत अच्छा काम चल रहा है। आक्रोश ही का फैलाना उनका काम है। मैंने बहुत पत्रकारों को कहा कि भाई आप सब लोग इन लोगों को क्यों नहीं कहते कि इकट्ठे हो जाओ। इकट्ठे होने के लिए किसी पत्रकार ने कभी कोई आवाज नहीं उठाई। जब भी कोई पत्रकार बात करता है तो वो अपनी बात करता है, मुझे कैमरा चाहिए, मुझे मोबाइल चाहिए, मुझे पैसा चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए और मैं आपकी खबर लगा दूंगा। या अगर आपको नेता बनना है तो मैं आपके साथ लगा रहूंगा, आप मुझे इतने रुपए महीने दे दो। ऐसे बहुत सारे यूट्यूबर चैनल हैं जो नेताओं के साथ लगे हुए हैं और कुछ नेताओं ने अपने यूट्यूब चैनल खुद ही खोल लिए हैं क्योंकि उसमें पैसा तो लगता नहीं। इसलिए किसी भी, अगर आप देखोगे पत्रकार की बात करोगे या किसी भी यूट्यूबर की बात करोगे या किसी भी अखबार की बात करोगे तो उसमें ये मिशन कभी नहीं आएगा कि सब लोग इकट्ठे हो जाएं। इतने सालों में क्या पत्रकारों को, क्या ये यूट्यूबर हैं या ये जो न्यूज चलाने वाले हैं, ये जो अपने आप को बुद्धिजीवी कहते हैं और जो चौथा अपने आप को उसको पिलर कहते हैं पूरे देश की व्यवस्था का, क्या उनको इतनी समझ नहीं है कि हम लोग इकट्ठे हो जाएंगे तो बच जाएंगे? पर इस सेंटेंस को, इस वाक्य को और इस बात को कहने के लिए कोई पत्रकार तैयार नहीं है, <clears throat> एक भी पत्रकार तैयार नहीं है। ना ही वो चाहते हैं कि सब इकट्ठे हो जाएं। वो क्यों नहीं चाहते हैं कि इकट्ठे हो जाएं? क्योंकि हर संडे सैटरडे को पत्रकार सारे बुक रहते हैं। ये जो हमारा गोल्डन रूल नंबर दो ना, चंदा कभी नहीं, यानी पैसा कभी नहीं, इस पैसे की बीमारी आपको बता रहा हूं। उनकी रोजी रोटी है, उनका मिशन मूवमेंट नहीं है। जितने भी लोग हैं पत्रकार हैं, चाहे वो दलितों के हैं, चाहे वो नॉन दलितों के हैं, चाहे वो मेन स्ट्रीम का मीडिया है, चाहे हमारा मीडिया है, चाहे कुछ भी है, सारा मीडिया जितना भी है उसको पैसा चाहिए। और जब तक उसको पैसा नहीं मिलेगा वो आपके पक्ष में लिखेगा नहीं, बोलेगा नहीं, हिलेगा नहीं। क्योंकि सारा का सारा जो मीडिया सेक्शन है उसको कॉर्पोरेटाइज किया गया है, उसको पैसे में बदल दिया गया है। अब खबर पैसे से बहुत पहले से लगती आ रही है, इन्फ्लुएंस से लगती हैं, पैसे से लगती हैं। मुझे अच्छी तरह याद है कि जब मैं यहाँ लॉर्ड Buddha क्लब में था और दिल्ली का जनरल सेक्रेटरी था और 10 लाख लोगों का धम्म का कार्यक्रम होने वाला था, तो प्रेस वालों को जब बुलाया करते थे तो उनको 5 स्टार होटल में दावत देनी पड़ती थी। 5 स्टार होटल की दावत महंगी होती है, उस समय टाइम जो भी था लगभग 20 साल पहले भी वो 300-400 रुपए की प्लेट रही होगी। अगर आप उनको गिफ्ट में बड़े बड़े महंगे महंगे पेन दिए जाते थे और जो आदमी उनको मैनेज करता था उसका नाम वरुण था, उससे मैंने पूछा कि भाई कैसे कैसे करते हो, तो कह रहा जी जैसी खबर आपने डलवानी है वैसा गिफ्ट आप दे दो।
गिफ्ट में सोने की चैन भी चलती है, गिफ्ट में पैसा भी चलता है, गिफ्ट में विदेशों के पैकेज भी चलते हैं। तब छोटी बात थी, अभी तो पता नहीं क्या क्या होगा क्या क्या नहीं, मुझे जानकारी नहीं है। पर पत्रकारों को खुश रखना पड़ता है। सभी लोग आपने देखा होगा कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो वो अपने हाथ से प्लेट उठा उठा के उनको देते हैं कि खाइए और गिफ्ट लेके जाइए और हमारी खबर छापिए। खबरें जो आती हैं वो न्यूज़पेपर में है या अखबार में है, वो हमारी नहीं आती, वो हमारे लिए नहीं आती। वो जो लोग उसको चलाते हैं, जो लोग उसको पोषण करते हैं, जो लोग उनको पैसा देते हैं, जो लोग उनको गिफ्ट देते हैं, उनकी खबरें आती हैं। और ये बहुत पहले चल रहा है। और ये जो दुनिया की खबरें अलग अलग जो आती हैं, चाहे वो बीबीसी है, चाहे वो कोई सा भी नेटवर्क है, वो अपनी खबर देते हैं। आप अगर दो खबर एक ही समय की सुनोगे तो अलग अलग जो खबरें आती हैं अलग अलग हिसाब से लोग बोलते हैं, जिसको जो खबर देनी है उसके हिसाब से बोलते हैं। तो कोई भी जो मीडिया है या जो पत्रकार है वो समण संघ को छापने वाला नहीं है जब तक आप पैसे नहीं दोगे। आप देख लो कि अगर आपको अपनी खबरें चलवानी है उनके थ्रू तो आप बहुत सारा पैसा इकट्ठा करो और पैसे की कोई लिमिट नहीं है। आज अगर आप उनको दस दस हजार रुपए दोगे, दो दो हजार रुपए दोगे, पांच पांच हजार रुपए दोगे, तो कल को उससे ज्यादा देने पड़ेंगे, परसों को उससे ज्यादा देने पड़ेंगे। और उसका परिणाम यह है कि फिर वो आपको पैसा अगर नहीं दोगे तो आपके अगेंस्ट में निगेटिव खबर भी छापेंगे, यानी जितना कुछ आपने मेहनत करके कुछ पैसा खर्च करके कुछ कमाया है वो सब चला जाएगा। और वो दुष्प्रचार भी कर सकते हैं क्योंकि उनकी तो खबर है, वो अपनी खबरों के मालिक हैं। इसलिए जो हमने यहाँ पानीपत के अंदर नियम बनाया कि हमें दस हजार यूट्यूबर चाहिए और घर घर में हम पत्रकार पैदा करें और अपने ही लोग सूचना दें, तो हमको उसी काम को करना चाहिए। उसी काम से हम पहले जीते थे, उसी से अब जीतेंगे। पैसा देके कभी प्रचार नहीं होता। पैसा देके तो जैसे कोई प्रोडक्ट बेचते हैं उसका प्रचार होता है, जो प्रोडक्ट बेचने बनाने वाली कंपनियां हैं उनका प्रचार होता है। पर सामाजिक संगठनों का या सामाजिक जो लोग हैं या जो संघ हैं उनके जो प्रचार होते हैं वो खुद लोग वही करते हैं जो उसमें काम करते हैं। उनका काम ही ये होता है कि ऑफिस में बैठे हैं तो वहां वो अपने जैसे आदमी से जिक्र करते रहें, घर में बैठे हैं तो अपनी माताओं को बहनों को जिक्र करते रहें और उनको समझाते रहे कि जहां भी जाओ माता बहन जो भी मिले उससे जिक्र करते रहो कि इकट्ठा होना है, इकट्ठा होना है। समण संघ के दस नियम ये हैं। रास्ते में कोई मिलता है अगर अपना समण है तो बातचीत करके उस तक पहुंचाओ। कहीं जहां कहीं शादी में गए, ब्याह में गए, वहां कोई कार्ड है, कोई किताब किताब आने वाली है, वो किताब वहां पैसा दे के लो। ये काम खुद लोगों को करना पड़ेगा, तब हमारे मिशन मूवमेंट चले हैं और तभी चलेंगे। मीडिया से, चाहे वो अपना मीडिया है, दलित मीडिया है, चाहे वो नॉन दलित मीडिया है, वो कभी आपको बिना पैसे के सहयोग करेगा नहीं।
वो वैसा ही हो चुका है। इसलिए उससे उम्मीद नहीं करनी चाहिए और उसका बुरा भी नहीं मानना चाहिए कि वो हमारा दलित मीडिया है तो वो सहयोग नहीं करता है, हमारी नहीं खबर छापता है। अगर आप पूरा ध्यान दोगे तो जब से समण संघ चल रहा है तब से लेके अब तक जितनी संगति समण संघ ने की है, मैं ऐसे ऐसे लोगों को भी जानता हूं जिन्होंने तीन तीन सम्मेलन नहीं किए और उनकी बीन बसती रहती है, क्योंकि वो चालीस हजार, पचास हजार, एक लाख रुपया खर्च भी करते हैं, उनको अपने नाम आगे बढ़ाने हैं, क्योंकि उनको एमएलए एमपी का चुनाव लड़ना है। पर यहाँ तो किसी को एमपी एमएलए का चुनाव लड़ना नहीं, इसलिए क्यों कोई पैसा देगा, क्यों यहाँ कोई नाम भी नहीं चलता है, यहाँ तो सब कुछ बिल्कुल फेयर है। पर फिर भी प्रचार की कीमत है, प्रचार की अहमियत है, प्रचार की वैल्यू है। बिना प्रचार के प्रसार नहीं हो सकता। प्रसार अगर करना है, यानी सार को अगर चारों तरफ फैलाना है, चारों तरफ स्प्रेड करना है, तो आपको पूरी तरह से आचार करना पड़ेगा, आचर्य करना पड़ेगा, आचरण करना पड़ेगा, प्रचार करना पड़ेगा, आपको इसमें जाना पड़ेगा। क्योंकि विचार का अगर प्रचार ना हो तो प्रसार नहीं हो सकता, और प्रसार नहीं होगा तो लोग जुड़ नहीं पाएंगे, लोग आ नहीं पाएंगे। तो ये काम आपको खुद करना पड़ेगा। इसलिए जितने भी मीडिया के जो लोग हैं उनसे बिगाड़ने की तो आवश्यकता है नहीं कि भाई आपने हमारा काम नहीं किया, क्योंकि हमें पता है कि हम उसको पैसा दे नहीं सकते, उसे पता है, तो जितना वो आ जाए, जितना वो कर दे, कुछ अच्छे मीडिया वाले भी हो सकते हैं, कुछ हैं भी, तो जितना वो कर दे उसका शुक्रिया है। करेगा तो अपने लिए करेगा, क्योंकि समर तो वो भी है, संघ में तो वो भी है, और ना करे तो उससे कोई नाराजगी नहीं, कोई गुस्सा नहीं, कोई उसे अबे तबे नहीं कहना है, कोई उसको लताड़ना नहीं है कि तुम तो ऐसे हो, तुम तो वैसे हो, क्योंकि सिस्टम सारा का सारा ही कॉर्पोरेट हो चुका है। पूरे देश को जो पैसावाद है, जिसको हम पूंजीवाद बोलते हैं, उसने जकड़ लिया है। हर चीज यहाँ खरीदी और बेची जा रही है। ये पूंजीवाद का फार्मूला हमारा नहीं है, ये पूंजीवाद का फार्मूला यूरोप से आया है, अमेरिका से आया है। अमेरिका में हर चीज की वैल्यू पैसे से नापी जाती है, यूरोप में हर चीज की वैल्यू पैसे से नापी जाती है। ठीक वही सारी बुराइयां हमारे देश में घुसा दी गई हैं। यहाँ अब हर चीज की जो कीमत है या हर चीज की जो औकात है वो पैसे से नापी जाती है। अगर आपके चार बच्चे हैं, उनमें जो ज्यादा कमा रहा उसको तो कहेंगे लायक है, और जो तीन बच्चे हैं वो नालायक हो जाते हैं सिर्फ एक पैसे की वजह से। और उन तीनों में से कोई ज्यादा पैसा कमाने लगे तो पहला वाला नालायक हो जाता है, दूसरा वाला लायक हो जाता है। तो ये जो बुराइयां हैं ये पहले नहीं थी, पर पत्रकारिता जो थी उसके जो जनक हैं वो बुद्ध हैं, और अगर उसके जनक बुद्ध हैं तो उनके सिद्धांत भी बहुत जबरदस्त हैं। जिस सिद्धांत की पत्रकारिता से पूरी मानव जाति को उन्होंने अपना संदेश दे दिया और सारे लोगों को सुखी कर दिया और देश विदेश तक लोग चले गए। और आज भी उनके जो पत्रकार हैं, जिनको हम भिक्खु बोलते हैं, भिक्खुणी बोलते हैं, वो पूरा जीवन लगा के पत्रकारिता कर रहे हैं, वो जर्नलिज्म कर रहे हैं, वो मीडिया का काम कर रहे हैं। तो हमें कौन सी आफत आने वाली है? जब कोई व्यक्ति घर छोड़ के अपना जीवन लगा सकता है और आज भी लाल कपड़े पहन के वो पूरे में प्रचार प्रसार कर रहा है, तो हम गृहस्थ लोग हैं, हमको मुंह चलाने में कौन सी दिक्कत आती है? हमको किताब बांटने में कौन सी दिक्कत आती है? हमें फोन पे ये कहने में कौन सी दिक्कत आती है कि जुड़ जा, जुड़ जा, जुड़ जा? कोई दिक्कत हमें नहीं आती अगर हम मन में ठान लें तो। पर हम ये सोचें कि ये काम हमारा नहीं है, इसे का तो कोई और करेगा, तो भाई पैसा दो तो वो करेगा। और वो पैसा दिया हुआ काम भी ऐसा ही होगा जैसे आदमी जब अपना कपड़ा खुद साफ करता है तो बहुत अच्छी तरह साफ करता है, बढ़िया साबुन से करता है, बढ़िया प्रेस करता है, पर जब वो धोबी को देता है तो साफ तो वहां भी होके आता है, पर कपड़ा चलता छह महीने है। जबकि आप, आपका जो कपड़ा खुद साफ करोगे तो वो छह साल चलता है। बस इतना अंतर है कि उसकी जो चमक है वो फीकी चमक है और आपकी जो चमक आएगी वो बिल्कुल सच्ची चमक आएगी, अच्छी चमक आएगी। तो तय आपको करना है, इसलिए हमको उस काम को दिन रात दिन रात करते रहना है। यहाँ जो नए लोग आए हैं, नए लोग सोचते होंगे कि ये किस चीज का प्रचार कर रहे हैं, किस चीज का प्रचार नहीं कर रहे हैं। तो नए लोगों के लिए मैं पांच मिनट बता देता हूं। हम सारे लोग लगभग खत्म होने वाले हैं। खत्म इसलिए होने वाले हैं क्योंकि हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं बहुत ज्यादा, पहले से बहुत ज्यादा पढ़ रहे हैं, पर रोजगार नहीं है। हमारे जो लोगों की नौकरियां जिनकी थी उनको या तो वीआरएस दे दिया या सीआरएस दे दिया या उनकी नौकरी पूरी हो गई, पर दोबारा से नौकरी बच्चे में नहीं आ रही है, बच्चों को नौकरी नहीं मिल रही है। हमारा जो एजुकेशन सिस्टम था वो पैसे पे चला गया सारा। पढ़ाई तो आपको मिलेगी पर आपको उसके लाखों रुपए देने पड़ेंगे और नौकरी है नहीं तो वापस आने का चांस है नहीं, और जो बच्चे पढ़ गए उनको भी नौकरी है नहीं। हमारा जो वैसा काम था जो हम करते थे उनमें सब में मशीनें आ गई हैं, वहां काम है नहीं। खेत हमारे पास है नहीं और इंडस्ट्री हमारे पास है नहीं, उसमें हम लेबर हैं, उसमें भी मशीनें आ गई हैं, तो लेबर का काम लगभग खत्म होने जा रहा है। इसके अलावा जो गवर्नमेंट सेक्टर है, जो गवर्नमेंट की जितनी चीजें वो एजेंसियां लगभग सारी सारी बिक रही हैं, डिपार्टमेंट सारे बिक रहे हैं, तो उसमें अब कोई उम्मीद है नहीं किसी भी हालत में। हर चीज लगभग महंगी हो गई है और बिना पैसे के कुछ नहीं मिलता। गवर्नमेंट की जो योजनाएं थी जिनसे सरकारी आदमी, जिससे गरीब आदमी को कुछ ना कुछ मिलता था, वो लगभग बंद हो रही है। स्कूल काफी ज्यादा बंद हो चुके हैं जो फ्री वाले थे। हॉस्पिटल बिकने लगे हैं जो फ्री वाले थे। तो एजुकेशन खत्म है, हेल्थ खत्म है, <clears throat> रोजगार खत्म है। और हमारा जो पॉलिटिकल जो हमारी पावर थी वो सब बिखरी पड़ी है, इसलिए कोई वहाँ कहने वाला सुनने वाला है नहीं, और जो कहने वाले सुनने वाले हैं उनकी कोई सुनता भी नहीं। इसलिए जो हमारे अधिकार, संवैधानिक अधिकार थे, वो संवैधानिक अधिकारों को आज के समय कोई ये कहने को तैयार नहीं है कि ये आपके संवैधानिक अधिकार थे और आप उनको ले लो। संविधान के अधिकार को खत्म करने की रेस चल रही है, रेस कि कौन पहले करता है और कितना, यानी कि एक छोटा अधिकारी से लेकर ऊपर तक जो संविधान की सुरक्षा करने वाले लोग हैं वो भी उसको खत्म करने में सबसे अग्रणी भूमिका निभा रहे हैं। संविधान में ये बात तय है कि अगर आपको संवैधानिक अधिकार चाहिए तो आपके पास इक्यावन परसेंट लोग होने चाहिए। बहुमत की बात नहीं कर रहा, जो मैं एमएलए एमपी का बहुमत है उसकी बात नहीं कर रहा। इक्यावन परसेंट एमपी एमएलए नहीं चाहिए, इक्यावन परसेंट लोग चाहिए। लोग अगर इक्यावन परसेंट इकट्ठे हो जाते हैं तो संविधान जैसे चाहोगे वैसे काम करेगा। इसका उदाहरण दो अप्रैल अट्ठारह को हमने देखा कि जब हमारा एक अधिकार गया और उस अधिकार को बचाने के लिए ना तो कोई नेता आया, ना कोई अफसर आया, ना कोई कोर्ट आई, तो इक्यावन परसेंट लोग, या ये कहें कि जितने भी सड़क पे इकट्ठे हुए तो लोग इकट्ठे हो गए, वो संघ बन गया और वो संविधान ने बात मानी और वो पन्ना हमारा दोबारा से जुड़ गया। ठीक यही बात किसानों के फेवर में रही। जब तक बत्तीस संगठन अलग अलग काम करते रहे, उनके जो किसानों के अधिकार थे वो चले गए, और जैसे ही बत्तीस संगठन इकट्ठे होकर संघ बने, उनके अधिकार वापस आ गए। ये बात दुनिया में तय है कि जो लोग इकट्ठे रहते हैं, संघ में रहते हैं, उनके अधिकार नहीं जाते, बढ़ते हैं। इसलिए भारत में जो लोग संघ में रह रहे हैं उनके अधिकार सुरक्षित हैं। जैसे सिख जो संघ में है दो करोड़ हैं, पर उनके अधिकार सुरक्षित हैं, उनके आज भी सरकार सुरक्षित है, चाहे उनकी सरकार हो या ना हो। जैसे जो मुस्लिम लोग हैं पूरी दुनिया में संघ में रहते हैं, उनके अधिकार सुरक्षित हैं। जैसे ईसाई लोग संघ में रहते हैं, उनके अधिकार सुरक्षित हैं। जो देशों के लोग संघ में रहते हैं उनके अधिकार सुरक्षित हैं। और भारत में भी जिन लोगों ने संघ बना रखा है वो लोग सारे अधिकारों के मालिक हैं। पर सबसे पहला जो संघ था वो हमारा था। कोई आदमी कह सकता है जो यहाँ नया आया हो कि हमारे इतने सारे संगठन हैं, फिर क्या जरूरत पड़ी है। दरअसल हमारे जो इतने सारे संगठन हैं ये हमारी समस्या है। इन संगठनों से <clears throat> थोड़ा बहुत जो परिणाम आना था, एक आध परसेंट वो आ गया। एक आध परसेंट ये था कि जन जागृति के लिए इन्होंने काम किया। पर जो सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है वो ये हुआ है कि ये संगठन अलग-अलग काम करते रहे और संविधान में अलग-अलग लोगों की कोई वैल्यू नहीं होती, इसलिए संविधान ने कभी इनकी बात सुनी नहीं और ना ही संवैधानिक स्ट्रक्चर पर जो लोग बैठे हुए थे उन्होंने इनकी बात कभी सुनी और ना ही वो सुनेंगे, क्योंकि संगठनों की बात कोई नहीं सुनता। संगठनों का जो सबसे बड़ा ड्रॉबैक है, गुण है, वो ये है कि संगठन आपस में ही लड़ते हैं। आपने अगर ध्यान दिया होगा और नहीं ध्यान दिया हो तो ध्यान दीजिए कि आपका जो संगठन है, चाहे वो सामाजिक है, चाहे वो राजनीतिक है, चाहे वो धार्मिक धार्मिक है, चाहे वो सरकारी कर्मचारियों का है, चाहे लड़कों का दलबल है, चाहे वो आर्थिक है और चाहे वो अन्य प्रकार का है, आप देखोगे कि उसका जो दुश्मन है और जो जिसको वो दुश्मन मानते हैं वो दूसरे संगठन को मानते हैं। सामाजिक संगठन दूसरे सामाजिक संगठन की बुराई करता है और उससे लड़ता है।
जो धार्मिक संगठन है, जो धर्म के संगठन है, यहाँ तक कि भिक्खु भी भिक्खु भी दूसरे जो संगठन, दूसरे जो भिक्खु हैं, उनकी बुराई करते हैं, उनके मठों की बुराई करते हैं, एक साथ नहीं बैठते। जो सरकारी कर्मचारियों का संगठन है, वो एक साथ नहीं है, वो लड़ते हैं, बल्कि एक एक सरकारी डिपार्टमेंट में तीन तीन एसोसिएशन बनी हुई है, चार चार एसोसिएशन बनी हुई है, और वो चार चार की चार चार आपस में एक दूसरे की बुराइयाँ करती रहती हैं। और कई फेडरेशन और कई कन्फेडरेशन बने हुए हैं जो आपस में एक दूसरे की बुराइयाँ करते रहते हैं। उसी प्रकार से अगर आप ध्यान दोगे कि लड़कों के दल बल, पैंथर पार्टी, सेना, सिपाही कितने प्रकार के बने हुए हैं और ये सब आपस में एक दूसरे में उलझे हुए हैं। इनकी उलझन का, इनकी लड़ाई का नुकसान हमें सबसे ज्यादा ये है कि इनकी आंखों के सामने, इन सभी उनतीस लाख नेताओं की आंखों के सामने हमारा एक एक अधिकार, एक एक अधिकार हर दो हफ्ते में, हर एक हफ्ते में चला जाता है। और ये अलग अलग प्रदर्शन करते हैं, अलग अलग धरना करते हैं और हमसे पैसा ले लेते हैं और हम इतने बेवकूफ हैं कि हम इनको अलग अलग मान्यता भी देते हैं और सरकार इनकी सुनती नहीं। किसी भी संगठन की कोई बात सरकार ने आज तक नहीं सुनी, किसी ने नहीं, नहीं सुनी। कोई एक आध परसेंट कोई सुनी होगी, उसके बाद फिर वो खत्म कर दी है, चाहे वो कोर्ट से खत्म करा दी है चाहे वैसे। इसलिए जितने अधिकार गए हैं उन अधिकारों के जाने की जिम्मेदारी जब इतिहास लिखा जाएगा और आज के समय भी वो इन उनतीस लाख संगठनों के सिर पर आएगी, इनके नेताओं के सिर पर आएगी। ये बचकर नहीं भाग सकते, क्योंकि इतिहास ये पूछेगा कि उनतीस लाख संगठन थे तो अधिकार कैसे चले गए, अधिकार बढ़ने चाहिए थे। इसलिए इन संगठनों को बार बार कहा गया कि आप सब इकट्ठे हो जाओ, पर ये संगठन आपस में इतने उलझे हुए हैं, इनका ईगो बहुत ज्यादा है, इनकी जो प्रधानी है, इनकी जो पद प्रतिष्ठा, मंच, माला, माइक है, जो टोपी है, जो ये वहां खुद ही संस्थापक अध्यक्ष बन के बैठ जाते हैं, अध्यक्ष बन के बैठ जाते हैं और जीवन भर बने रहते हैं, वो सबसे बड़ी अड़चन है। इसलिए ये इकट्ठे नहीं होते। ये इकट्ठे नहीं हो रहे हैं और हमारे अधिकार जा रहे हैं, तो हम क्या करें? तो जब इन लोगों को कहा गया तो इकट्ठे हो जाओ वरना फिर हम सब लोग इकट्ठा होना शुरू करेंगे, तो फिर हम लोगों ने आपस में बात करना शुरू किया और हम इकट्ठे होने शुरू हुए। अब जैसे जैसे हम इकट्ठे होते जा रहे हैं वैसे वैसे संगठनों को दिक्कत होती जा रही है। कारण क्या है कि चालीस परसेंट लोगों ने चंदा देना बंद कर दिया है। संगठनों को इकट्ठे करने के दो तरीके हैं, या तो डंडा लेके इनकी पिटाई की जाए कि भाई इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, वो लोग आप कर नहीं सकते हो डंडा लेके पिटाई, तो दूसरा काम आसान है। दूसरा काम यह है कि इनका जो चंदा है उसको बंद कर दो। चंदा बंद होने से बहुत सारे संगठनों में खलबली है और वो आपस में एक दूसरे से जुड़ने की बात करने लगे। बात ही शुरू हुई है, जुड़ नहीं रहे, जुड़ा कोई नहीं आज तक, सिर्फ बात है। या कोई कार्यक्रम लगाते हैं तो उसमें छापते हैं कि मेरे चालीस संगठन है, मेरे बीस संगठन है, मेरे तीस संगठन है, और वो चालीस बीस तीस संगठन बस नाम के होते हैं। वहां मंचों पर बैठते हैं, भाषण करते हैं और कुछ नहीं करते, बाकी फिर वो अलग अलग हो जाते हैं। ये लगातार लगातार इस बात को बोला जा रहा है कि ये चंदा कभी नहीं, चंदा कभी नहीं देना है, चंदा नहीं देना है, चंदा देंगे जब इकट्ठे हो गए आओगे तब। उससे जो बड़े बड़े सामाजिक संगठन है BAMCEF जैसे भी, वो भी हिल रहे हैं। हिल क्यों रहे हैं? क्योंकि उन्हें भी चंदे की आदत बहुत ज्यादा पड़ चुकी है। बिना पैसे के काम कैसे चलता है, इसको सीखने के लिए समण संघ में आइए।
समण संघ बिना पैसे के हजारों आदमियों की संगति भी कर सकता है और उसने दिल्ली में करके दिखाई है, और दस हजार की संगति फिर दोबारा से दिल्ली में होगी और दो हजार की संगति लखनऊ में होगी सोलह अक्टूबर को। और इसके अलावा बहुत सारी संगति है जो अभी यहाँ पर योगेंद्र सर आपको मेरे बाद में बता देंगे कौन कौन सी संगति कब कब होनी है। तो ये जो इकट्ठा होने का कार्यक्रम चल रहा है, इसका परिणाम ये आ रहा है कि हमारे लोगों में दोबारा से हिम्मत बढ़ रही है, एक उनका विश्वास बढ़ रहा है कि हम पुराने तरीके से, जो पुराना समण संघ का तरीका था उसके आधार पर बच सकते हैं। इसलिए यहाँ पुराने नियम उठाए गए और पुराने नियमों में साफ साफ कहा गया कि केवल सवर्ण आ सकता है, वमन कभी नहीं आ सकता, चंदा कभी नहीं लेंगे, चंदा देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब, वरना चंदा देंगे नहीं सभी संगठनों को। और जाति का अभ्यास कभी नहीं होगा और केवल संघवाद होगा, ना राजावाद, ना रानीवाद, ना अध्यक्षवाद, ना जनरल सेक्रेटरीवाद, ना प्रधानी, ना यहाँ पर कोई व्यक्तिवाद होगा, ना यहाँ फूफावाद होगा, ना यहाँ चाचावाद होगा, ना यहाँ ताऊवाद होगा, यहाँ कोई वाद नहीं होगा, यहाँ सिर्फ केवल संघवाद चलेगा। तो संघवाद के लिए यहाँ बिल्कुल तय हुआ और इसमें पद, प्रतिष्ठा, मंच, माला, माइक कभी नहीं। और यहाँ जो बात होगी वो बात बिल्कुल ओपन में होगी, सबके सामने होगी। और यहाँ राजनीति में संघ कभी नहीं जाएगा और संघ घातक की संघ में कभी वापसी नहीं होगी। ये सारे नियम, पुराने नियम जो यहाँ लेके आए, उससे लोगों में विश्वास बढ़ा और लोगों ने इकट्ठा होने का सोचा। संघ की कोई मेंबरशिप नहीं होती, कोई फीस नहीं होती। संघ के मेंबर के लिए आप किसी भी मेंबर से कह सकते हो मुझे मेंबर बनना है, वो बता देगा कि एक्टिव मेंबर क्या होता है, नॉर्मल मेंबर क्या होता है। नॉर्मल मेंबर तो सारे समण हैं, पर एक्टिव मेंबर के लिए यहाँ कुछ शर्तें हैं जो पूरी करनी पड़ती है। शर्तें क्या है? काम करना पड़ता है, पर पैसा किसी से नहीं है, शुल्क किसी से नहीं है। हाँ, यहाँ जितने भी लोग हैं वो सब अपना खाना लेके आते हैं, अपना पैसा खुद खर्च करते हैं और बड़ी बड़ी संगति यहाँ मिनटों में हो जाती है और बिना टेंशन के हो जाती है और बिना अकाउंट के हो जाती हैं और बिना पंजीकरण के हो जाती हैं, बिना रजिस्ट्रेशन के हो जाती हैं और बिना किसी धूम धड़ाके के हो जाती हैं। पर लोग इकट्ठे होते जा रहे हैं। इकट्ठे होके करेंगे क्या, ये सब पूछते हैं। तो इकट्ठे होके वही करेंगे जिसके लिए सब लोग कहते हैं इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ। पर यहाँ अंतर यह है कि लोग पहले नेता बन जाते हैं, लोग पहले अपना मंसूबा रखते हैं, लोग पहले अपना एक काम बता देते हैं, लोग पहले उसकी तैयारी कर लेते हैं और लोगों को इकट्ठा नहीं करते। समण संघ के अंदर लोग इकट्ठे हो रहे हैं, काम सारे वही होंगे जो सामाजिक हैं और करेंगे भी सारे लोग ही करेंगे, पर खुद तय करेंगे। और जब सारे इकट्ठे हो जाएंगे तो उनको क्या करना है क्या नहीं करना है ये सारे मिलके तय करेंगे, जो कि हाउस में तय होता है। इसलिए समण संघ का कोई प्लान नहीं है। समण संघ वर्तमान में जीत जीता है, जैसे जैसे समस्या आती जाती है वैसे वैसे हाउस बैठता है, वैसे वैसे वो समस्या दूर करते जा, जाते हैं। ऐसी तरह से यहाँ करते करते पंद्रह महीने पंद्रह महीने से बहुत विशाल संख्या में काम होने लगा, जगह जगह काम होने लगा, संगति होने लगी और अब इसकी संगतियों की तेजी होने जा रही है। संगति का मतलब है सम्मेलन।
और धीरे धीरे ये काम बढ़ता जा रहा है, ये काम लगातार बढ़ता रहेगा। हमारे बचने की गारंटी है अगर हम सारे इकट्ठे हो जाएंगे, और हमारे मरने की गारंटी है अगर हम अलग अलग रहेंगे। तय आपको करना है कि आपको अपने बच्चों को बचाना है, तय आपको करना है कि आपको अपने बच्चों को मरवाना है। अगर मरवाना है तो सब लोग अलग अलग रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इकट्ठा नहीं, क्योंकि अलग अलग रहने वाले सब एक ना एक दिन मर ही जाते हैं। पर बच्चों को बचाना है और बचना है तो तुरंत इकट्ठे हो जाइए, क्योंकि जितनी जल्दी जुड़ेंगे उतनी जल्दी बच्चों को बचा लेंगे, जितनी जल्दी जुड़ेंगे उतनी जल्दी अपने अधिकारों के लिए मांग करेंगे संविधान से, और संविधान आपको अधिकार दे देगा। जितनी जल्दी इकट्ठे हो जाएंगे उतनी जल्दी आपको सम्मान मिलेगी, सुरक्षा मिलेगी। जितनी जल्दी आप इकट्ठे हो जाएंगे उतनी जल्दी आपको आपके बच्चों को रोजगार, शिक्षा, हेल्थ मिलेगी। जितनी जल्दी आप इकट्ठे होंगे उतनी जल्दी आपको सारी की सारी एक देश के अंदर जो सुविधाएं होती है, जो संविधान देता है, वो आपको मिल जाएंगी। और अगर आप नहीं इकट्ठे होते हैं तो जो बाबा साहब संविधान लेके आए थे वो संविधान उनका आखिरी फल है जो लगभग खत्म होने वाला है। उसके बाद में कोई उम्मीद नहीं है, कोई उम्मीद नहीं है, और संगठन से तो बिल्कुल उम्मीद नहीं है। अगर किसी संगठन को या किसी व्यक्ति को ये लगता है कि संगठन से कोई उम्मीद है और संगठन हमारी कुछ कर सकते हैं, तो ये पोर्टल ऐसे लोगों के लिए, ऐसे संगठनों के लिए पिछले पंद्रह महीने से हर दिन खुला रहता है। आठ बजे हर दिन खुलता है, नेट चलता रहेगा, जूम चलता रहेगा, तो ये खुला रहेगा। एक दिन इसमें नानागा नहीं हुई है। जिसको भी संशय है, <clears throat> जिसको भी डाउट है, वो व्यक्ति या वो संगठन यहाँ आकर किसी भी समण संघी से खुली बहस कर सकता है। <coughs> चौबीस घंटे का इन्विटेशन, पूरे साल का इन्विटेशन है। आठ बजे आओ, पूरी रात तर्क करो, वितर्क करो, चर्चा करो, पूछो क्या बात है क्या नहीं है। और जब तक आप पूछोगे नहीं तो हम ये मानते हैं कि आपके अंदर कमी है, कि आप लोग जो संगठन जो संगठन वाले लोग हैं उनके लिए बोल रहा हूं कि आप लोग सिर्फ पीछे से ये कहते हैं कि ऐसा है वैसा है, पर सामने नहीं आते। इसलिए कोई व्यक्ति को अगर कोई समस्या आती है, कोई संगठन वाला कुछ कहता है, तो उसको सीधे सीधे आमंत्रित करे कि भाई वहां पर ओपन बुलाया जाता है चर्चा के लिए। आपको लगता है कि आपके पास कोई आइडिया है या संगठन हमारा उद्धार कर सकता है या किया है, तो वहां सब लोगों को बताओ, सब लोगों को सिखाओ, क्योंकि यहाँ तो सब लोग एक ही परिवार के लोग हैं, कोई मतभेद तो है नहीं। पर ऐसे नहीं चलेगा कि यहाँ आते नहीं और पीछे कोई और बात करें तो उसका किस किस का जवाब देंगे और किस किस का जवाब नहीं देंगे। इसलिए जितने भी समण संघी हैं वो सभी से कहें, निवेदन करें कि भाई जितनी जल्दी जुड़ेंगे उतनी जल्दी बचेंगे। जो जो जुड़े हैं वो वो जीते हैं, जहां जहां जुड़े हैं वहां वहां जीते हैं, जितने जितने जुड़े हैं उतने उतने जीते हैं, और जब जब जुड़े हैं उतने उतने जुड़े हैं जीते हैं। जो जुड़ा है वही जीता है। जिद जुड़ने की है, जुड़ेंगे जीतेंगे। धन्यवाद। संघं नमामि, संघ को सलूट। जय भीम, नमो बुद्धाय।
साधु साधु साधु
साधु साधु एक्सीलेंट
साधु साधु।
साधु
साधु साधु साधु।
साधु। संघम नमामि संघम नमामि।
चार बहुत साधुवाद सर, बहुत बहुत धन्यवाद।
साधु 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 साधु।
साधु साधु साधु।
नमामि।
साधु साधु साधु।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने facebook पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको load कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
संघं शरणं गच्छामि।
संघं शरणं गच्छामि।
दुतियंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
दुतियंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
दुतियंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
दुतियंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
दुतियंपि संघं शरणं गच्छामि।
दुतियंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
साधु साधु साधु।